हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो हमने class 12th की economics का सॉल्यूशन का सीरीज़ स्टार्ट किया हुआ है। ऑलरेडी 5 जो चैप्टर के सॉल्यूशन है वो मेरे channel पे अवेलेबल हैं, आप वहाँ पर जाके चेकआउट कर सकते हो और उसे सॉल्व कर सकते हो, या फिर आप अपने नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हो। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं chapter no. 6 से, जिसका नाम है index number. ठीक है, तो चलो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप मेरे channel पर पहली बार आए हैं तो channel को subscribe कीजिए और वीडियोस को लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे सारे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर जो 1 है, चूज़ द करेक्ट ऑप्शन, उसमें टोटल, अ, एक स्टेटमेंट है और जहाँ पे 4 ऑप्शंस दिए हुए हैं आपको। ठीक है, पहला स्टेटमेंट क्या है, incorrect in relation to index number. तो index number क्या है, उसके हिसाब से कौन सा स्टेटमेंट ऐसा है जो इनकरेक्ट है। ठीक है, तो पहला जो है index number is a geographical tool. Next है, हाँ ये ज्योग्राफिकल टूल इसलिए है क्योंकि जनरली हम लोग, अ, जो प्रीवियस ईयर का डेटा है उसको करंट ईयर का डेटा से कंपेयर करने के लिए index number का यूज़ करते हैं। दूसरा है यहाँ पे चेंज होता है index number, measure change in the pressure, air pressure, yes ये भी करेक्ट है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जनरली ये देखा जाता है कि जो भी, अ, लाइक चेंजेस है उन्हें क्या किया जाता है, मेजर किया जाता है with the help of index number. Third number is economic index number measure relative change in an economic variable, तो ये बिल्कुल भी रॉन्ग है। और index number are specialised average, ये भी रॉन्ग है। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होने वाला है वो होगा C and D, that is answer number 1। Next अगर हम बात करें that is, uh, index number that highlight the significance of the index number, यानी कि अगर सिग्निफिकेंस देखें index number का तो वो क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं index number are helpful for making future prediction, yes it is true. Next, index number helps to measurement of inflation, ये भी करेक्ट है। Next index number helps to frame the suitable policy, yes ये भी करेक्ट है। अगर आप अपने टेक्स्ट बुक में थोड़ा सा ये पढ़े होगे तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे, अ, क्लिक होगा। नेक्स्ट आता है index number can be misused, तो ये जो टर्म है वो रॉन्ग है, ये index number का सिग्निफिकेंस नहीं है, तो आपका आंसर हो जाएगा ए बी एंड सी। ठीक है, फिर अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट हमारा होगा क्वेश्चन नंबर 3, that is statement that apply to a weightage, uh, index number, यानी कि जो वेटेज index number है उसमें कौन सा स्टेटमेंट जो है वो अप्लाई होगा। नंबर 1 की हम बात करते हैं, every commodity is equal importance, ये बिल्कुल ही अलग स्टेटमेंट है तो ये बिल-, बिल्कुल भी यहाँ पे अप्लाई, अप्लीकेबल नहीं होगा। It is assign suitable weight to various commodity, yes ये करेक्ट है, इसके सूटेबल है।
In the most of cases quantities are used are as a weight, ये भी करेक्ट है। देन नेक्स्ट आएगा हमारा Laspeyres Paasche, it is a part of calculation weightage index number, तो आपका आंसर हो जाएगा बी, सी एंड डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा statement related to the limitation of index number. अब लिमिटेशन की बात करते हैं, इसमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है, ठीक है। तो चलो रीड करते हैं। पहला है index number are not completely reliable. Next है हमारा there may be bias in the collective data, okay. Third है हमारा every formula has some kind of defect and indivi and last है index number ignore changes in the qualities of product. तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, ये वो होगा A B and C D. देखो यहाँ पर क्या है, index number में कंप्लीट रिलायबल डेटा इसलिए नहीं हो पाता है कि इसका जो बेसिक सा रीज़न है वो ये है कि जो हमें जो भी देखो हमारे जो इंडिया है ना, इंडिया में ना ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका जो सोर्स ऑफ इनकम है एक तो वो करेक्ट नहीं है, ठीक है। दूसरा बायसनेस आता है, आ जाता है क्योंकि उन्हें अब ऑब्वियस सी बात है कि अगर जहाँ से डेटा प्रॉपर नहीं आएगा तो वहाँ से बायसनेस देख, देखी जाती है। फिर सम टाइम फार्मूला भी थोड़ा सा डिफेक्टेड मतलब डिफेक्ट हो जाता है क्योंकि डेटा नहीं हो पाता है प्रॉपर तरीके से कलेक्ट, और यहाँ पे क्वालिटीज़ को भी इग्नोरेंस का चांसेस होता है। तो आपका आंसर होगा A B and C D. तो आपके सामने दिख रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पे आपको एक साइड में बताया एक एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, सामने उसके फॉर्मूलाज है, तो हमारे हमें यहाँ पे देखना है। पहला है index number, तो index number का फॉर्मूला, सॉरी पहला है प्राइस नंबर, प्राइस इंडेक्स, तो प्राइस इंडेक्स का हम हमारा फॉर्मूला ये दिस वन है। वैल्यू index number की अगर हम बात करें तो वैल्यू index number का फॉर्मूला हमारा ये है, ठीक है, this one is. Then quantity index number की अगर हम बात करें तो क्वांटिटी बी वन होगा, एंड पैश की अगर हम बात करें तो क्या होगा, सी वन। तो आपका आंसर यहाँ पर है फर्स्ट का डी, सेकंड का ए, थर्ड का बी एंड फोर्थ का सी। नेक्स्ट आता है question number two, that is complete the correlation. तो यहाँ पे प्राइस इंडेक्स, प्राइस इंडेक्स जो है उससे इन, उससे इन्फ्लेशन को मेजर किया जाता है, और जो क्वांटिटी इंडेक्स होता है उससे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को मेजर किया जाता है। And P zero stands for base year price, P one stands for current year price. Laspeyres index base year qualities quantities, Paasche current year quantities. अब यहाँ पे सिंगल वेरिएबल जो है वो यूनिवेरिएट, ये काफ़ी टाइम एग्जाम में पूछा भी गया है, एंड कंपोजिट में ग्रुप ऑफ वेरिएबल। ओके, तो अब क्वेश्चन नंबर थ्री से ना हमें सॉल्यूशन करना है। चलो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो है यहाँ पे आपको प्राइस index number जो है कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे आपको दो प्राइस दिया हुआ है, एक करंट ईयर है और एक प्रीवियस ईयर, जो 2005 का वो प्रीवियस ईयर है और 2010 है वो क्या है, करंट ईयर का है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपको इसको प्रॉपरली लिखना है। एक कॉलम बनेगा आपका कमोडिटी का, दूसरा कॉलम बनेगा प्राइस इन 2005 का, ठीक है। तो जो यहाँ पे नंबर्स दिए हुए यहाँ पे नंबर्स आएगा और उसका टोटल कर लेना है जो होगा 50, और इसका भी साइमल्टेनियसली टोटल कर लेना है 60 हो जाएगा, यानी कि आपको बेस ईयर और करंट ईयर दोनों मिल गया। तो जो यहाँ का आपका यहाँ पे फॉर्मूला है वो क्या है, summation of summation of P one divide by summation of P zero into hundred. तो यहाँ पे आपने पी वन क्या मिला है आपको 60 मिला है और पी ज़ीरो क्या मिला है यहाँ पे आपको 50 मिला है, ठीक है। तो अगर इन दोनों का कैलकुलेशन किया जाए तो आपका आंसर कितना होगा, 120 होगा। ओके, तो ये हमारा हो गया answer number one. Answer number second की बात करें तो आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है, सॉरी आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है क्वांटिटी index number, ठीक है। तो क्वांटिटी index number के लिए अगेन यहाँ पे कुछ कमोडिटीज़ का फर्स्ट कॉलम होगा, दूसरा है यहाँ पे बेस ईयर क्वांटिटीज़ और यहाँ पे करंट ईयर यानी बेस ईयर यानी कि पी क्यू ज़ीरो और करंट ईयर यानी कि क्यू वन, ठीक है। तो अगेन आपको दोनों ऐड कर लेना है, यहाँ भी ऐड कर लेना है। फर्स्ट कॉलम में मिला आपको 820, दूसरे में मिला आपको 480। तो आपका अगेन यहाँ पे फॉर्मूला क्या है, quantity index number is equal to summation of Q one divide by summation of Q zero into hundred. तो four eighty divide by eight twenty into hundred किया तो आपका आंसर हो जाएगा fifty eight point five four, ठीक है। अब ऐसे ही क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें वैल्यू index number को फाइंड आउट करना है। मैंने आपको वीडियोस में भी बताया वैल्यू index number जब हम फाइंड आउट करते हैं उस टाइम पे हम ये देखते हैं कि हमारे पास जो है मतलब प्राइस और क्वांटिटी दोनों का ही कहीं ना कहीं क्या होता है, बेस ईयर भी होता है और करंट ईयर भी होता है। ओके, तो चलो फिर इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहला कॉलम है कमोडिटी का, दूसरा है बेस ईयर में प्राइस है और क्वांटिटी है, यानी कि ये क्या हो जाएगा पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो और करंट ईयर है प्राइस है क्वांटिटी का, यानी कि ये पी वन हो जाएगा, ये क्यू वन हो जाएगा, जैसा कि हमारा फॉर्मूला है, ठीक है। अब आएंगे हम लोग, अब हम लोग आएंगे लाइक टेबल कैसे बनाना है। अभी देखो यहाँ पर टेबल मैं आपको दिखा रही हूँ। तो जैसे फर्स्ट कम फर्स्ट तो जो टेबल होगा वो कमोडिटी का होगा जिसमें टोटल फाइव कमोडिटीज़ है। तो एज यूजुअल जैसे पहले दिया हुआ है पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो। अब यहाँ पर क्या होगा, पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो का ना मल्टीप्लिकेशन वाला एक कॉलम नया ऐड होगा। तो जो 40 से 15 का मल्टीप्लिकेशन किया तो 600 आया, और वैसे ही यहाँ पे पी वन क्यू वन का मल्टीप्लिकेशन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 70 इंटू ट्वेंटी किया है तो 1400 आया, और जैसे वैसे ही 30 इंटू थर्टीन किया तो 390 आया, वैसे ही 40 इंटू फिफ्टीन किया तो 600 आया। ओके, तो दोनों की अगर टोटलिंग की बात करें तो पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो आपको मिला है वन थाउजेंड एट हंड्रेड नाइन्टी और Q one P P one Q one मिला है आपको six thousand five hundred and forty. तो इसका फॉर्मूला क्या है, value index number is equal to P one summation of P one Q one divide by P zero Q zero into hundred. अगर six thousand five hundred forty divide by one thousand eight hundred ninety किया तो हमारा आंसर हो जाएगा three hundred forty six point zero three. तो अब हम देखेंगे लैस्प्रे और पैशे मेथड, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे हम लोग एक्स एंड वाई, आपको दो कमोडिटी दी गई है और पहला है, पहला कॉलम है बेस ईयर का जहाँ पे प्राइस एंड क्वांटिटी है, और दूसरा है करंट ईयर का जहाँ पे क्या है प्राइस एंड क्वांटिटी अगेन। अब यहाँ पर जब हम लोग कैलकुलेट करना जाएंगे ना स्टूडेंट्स, तो हमें एक चीज़ ये देखना होगा कि हमें एक नया कॉलम ऐड करना है P one Q Q zero और पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो। देखो मैं आपको इसका एक बेस्ट तरीका बताती हूँ, आप फार्मूला अच्छे तरीके से याद कर लो और जब आप फार्मूला याद कर लोगे ना तो आपको पता होगा कि आपको सबसे पहले P zero Q zero calculate करना है। तो फर्स्ट कॉलम आप पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो का बनाओ और summation of P zero Q zero और पी वन क्यू ज़ीरो, तो आप next column P one Q zero को बनाओ, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा कि आपको याद रहेगा कि आपको कौन सा कॉलम बनाना है, आप कंफ्यूज नहीं होगे, ठीक है। तो जब आपने पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो का मल्टीप्लिकेशन यानी कि पी वन क्या है ट्वेल्व इंटू कितना है यहाँ पे क्यू ज़ीरो थर्टी, तो अपने आपको आंसर मिला थ्री सिक्सटी। वैसे ही अपने P zero Q zero calculate multiplication क्या है थर्टी इंटू एट, तो यहाँ पर टू फोर्टी मिला। तो आपको P one Q zero two twelve hundred मिला है और P zero Q zero six six hundred and sixty मिला है। तो अगर फार्मूला की बात करें तो उसका फार्मूला क्या है, Laspeyres index is equal to, आपको एग्जाम में ना इसी तरीके से लिखना है, summation of P one Q zero divide by summation of P zero Q zero into hundred. तो जब twelve hundred divide by six six sixty into hundred किया तो आपको आंसर क्या मिलेगा one eighty one point eight two, ठीक है। अब आते हैं पैशे पे। तो पैशे अब अगर हम जानेंगे तो यहाँ पर क्या है, पैशे में अगेन आपको सेम वही डेटा है, बट आपका जो कैलकुलेशन पैटर्न है वो थोड़ा सा चेंज होगा। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, आप अगेन मैं बताऊंगी कि फार्मूला को सामने रखो और फिर टेबल बनाओ। पी वन क्यू वन पहला कॉलम है, दूसरा है पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो। तो जब आपने पी वन क्यू वन का तो ईजी है मल्टीप्लिकेशन करना, आपको कन्फ्यूजन आएगा पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो में, sorry P zero Q one में। तो आप पी ज़ीरो और क्यू वन का मल्टीप्लाई यानी कि एट इंटू ट्वेल्व करेंगे तो टू हंड्रेड मिल जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आपने टोटलिंग की तो आपको पी वन क्यू वन कितना मिला सिक्स ट्वेंटी और पी ज़ीरो क्यू वन कितना मिला आपको थ्री सिक्सटी। तो आपने जब six six hundred and three sixty divide by three six hundred three sixty इंटू हंड्रेड किया तो आपको आंसर मिलेगा 172। अब आते हैं डिस्टिंग्विश पे, क्वेश्चन नंबर फोर पे। तो यहाँ पे सबसे पहला डिस्टिंग्विश है सिंपल index number और weightage index number. Student, simple index number वो मेथड है जहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया जाता है और लाइक एक ऐसा कंस्ट्रक्टिंग मेथड है जहाँ पे index number ना हर एक कमोडिटी को इक्वल इंपॉर्टेंस देता है। लेकिन वेटेज index number एक ऐसा है जहाँ पे एक सूटेबल वेट जो है डिसाइड किया जाता है और वही कमोडिटी को असाइन की जाती है for the calculation purpose. Next अगर हम बात करें, this method can be applied to determine the price. अब यहाँ पे ये जो मेथड है यहाँ पे तीन चीज़ें डिटरमाइन होती है। पहला प्राइस index number, दूसरा है क्वांटिटी index number और तीसरा है वैल्यू index number. लेकिन अगर हम वेटेज index number की बात करते हैं तो ये दो चीज़ों के लिए होता है, दो जगह अप्लाई होता है। पहला प्राइस index number पे, दूसरा स्पेशल पर्पस index number पे, ठीक है। थर्ड अगर की बात करें, it is the third point है, it is the easiest, easiest method for constructing index number. और वेटेज index number थोड़ा सा उसे कंपैरेटिवली ज़्यादा या रिलेटिवली कॉम्प्लेक्स है, और मतलब सिंपल index number से थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है weightage index number. Question number two की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें पूछा गया है प्राइस index number और क्वांटिटी index number, ठीक है। तो पहले हम जानते हैं प्राइस index number क्या है, फिर जानेंगे quantity index number. Point number one की अगर हम बात करूं तो प्राइस index number क्या है, एक, ये एक दो तरीके के मेथड को कैलकुलेट करता है। पहला सिंपल एग्रीगेटिव मेथड, दूसरा simple average of price relative method. Quantity index number में भी सेम करता है, खाली पॉइंट को ऊपर नीचे कर दिया, जहाँ पे सिंपल है वहाँ पे वेटेज है, ठीक है, सिंपल एवरेज है यहाँ पे सिंपल वेटेज है, तो आपको वही सेम चीज़ है, खाली वर्ड चेंज किया गया है। Price number, price index number को वेटेज, अनवेटेज index number कहा जाता है और क्वांटिटी index number को वेटेज index number कहा जाता है। प्राइस index number जो है वो क्या करता है, वो करंट ईयर को भी कैलकुलेट करता है और बेस ईयर को भी करता है। और जो क्वांटिटी index number है वो जितना गुड्स असाइन हुआ है, जितनी क्वांटिटी में अकॉर्डिंगली वैसे ही कैलकुलेट करता है क्वांटिटी index number. अब आते हैं प्राइस index number और क्वालिटी index number पे। तो प्राइस index number क्या क्या है, पहला तो सॉरी ये यहाँ पे क्वांटिटी index number है, तो ये जनरली प्राइस के चेंजेस को देखता है और यहाँ पर ये क्वालिटी नहीं है, इट्स अ क्वांटिटी। तो यहाँ पर क्या है, जितना फिजिकल वॉल्यूम, कितना आउटपुट आए, कितना वॉल्यूम ऑफ कमोडिटी है इकोनॉमी में, उसको मेजर करता है। देन ये क्या कंपेयर करता है, दो, दो डिफरेंट पीरियड को कंपेयर करता है। यहाँ पर दो, दो डिफरेंट आउटपुट को कंपेयर किया जाता है। दो, जैसे लास्ट ईयर का आउटपुट ये था, इस साल का आउटपुट ये है, तो इस तरीके से कंपेयर किया जाता है। अब प्राइस index number का फॉर्मूला क्या है, P zero one is equal to summation of P one divide by Q P zero into hundred. और क्वांटिटी index number का फॉर्मूला क्या है, Q zero one is equal to summation of Q one divide by Q zero into hundred. अगर लेस्प्रे पैशे की बात करें तो लेस्प्रे क्या मेथड क्या है, ये एक, आ, एक कह सकते हैं इटेन लेस्प्रे ने दिया था, जो जर्मन इकोनॉमिस्ट थे, ठीक है। उन्होंने क्या बोला था कि बेस ईयर जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उन्होंने वेट को ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया और उन्होंने उसका फॉर्मूला भी बनाया P zero one is equal to summation of P one Q zero divide by summation of P zero Q zero into hundred. उनका मा-, उनका ऐसा मानना था कि जो बेस ईयर होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मतलब प्रीवियस ईयर के डेटा से ही आप क्या करते हो, करंट ईयर के डेटा को कंपेयर कर पाते हो। लेकिन जो पैशे, जो पैशे थे उन्होंने, उनका मानना अलग था। उनका मानना ये था कि वो भी जर्मन के ही इकोनॉमिस्ट थे, लेकिन उन हरमन पैशे, इनका ये मानना था कि करंट ईयर की जो क्वांटिटी होती है उनका ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो उन्होंने फॉर्मूला दिया P zero one is equal to summation of P one Q one divide by P zero Q one into hundred. अब हम आते हैं रीजनिंग पे, क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। ये क्वेश्चन ना बोर्ड में आपको एक क्वेश्चन फोर मार्क्स के लिए पूछा जाता है, तो अगर आप ये इस पैटर्न में लिखते हो तो आपको डेफिनेटली अच्छे ही मार्क्स मिलने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है index number measure change in the price level only. तो ये तो सबसे पहले आपको लिखना है I disagree with the above statement. अब इसका रीज़न देना है। सबसे पहला रीज़न क्या है, I index number is a device measure change in the economic variable और ग्रुप वेरिएबल। सो ये क्या करता है, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम के जो भी चेंजेस इकोनॉमिक वेरिएबल के चेंजेस है उनको क्या करता है, मेजर करने की मेजर करता है। दूसरी चीज़ ये है कि index number are the only most use statistical tool in economics. Economics में अगर कोई डेटा अगर मतलब किसी भी टूल को यूज़ किया जाता है डेटा कंपेयर करने के लिए तो वो index number है। थर्ड रीज़न है index number are were originally developed to measure change in the price level. Okay, and fifth one is at the present time it is also used to measure trends, uh, in a wide variety of areas such as stock market. मतलब ये ऐसे एक पर्टिकुलर सेक्टर हैं जहाँ पे इनका ज़्यादा यूज़ होता है। Stock market, cost of living, industrial, agriculture production, change in export and import. तो ये सारी चीज़ों को मेजर करने के लिए price index sorry index number का यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा index number are free from limitation. तो ये भी अग्री, ये भी डिसअग्री है, क्योंकि इसमें भी देखो कोई भी चीज़ बनती ना उसके लिमिटेशंस भी होते हैं, उसके कुछ ना कुछ कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं, तो हम यहाँ नहीं बोल सकते ऐसा कि इसके लिमिटेशंस नहीं है, तो डिसअग्री आता है। फिर अब यहाँ पे देखो बहुत सारे, देखो क्या मैं आपको एक तरीका बताती हूँ, जब आपके बोर्ड में आपको पॉइंट्स याद न रहे तो उस टाइम पे आपको क्या करना है, आपको आप जैसे मैंने फर्स्ट जो बताया आपको वैसे ही पॉइंट वाइज आपके आंसर को लिखना है। लेकिन अगर आपके पास मैं कहूँ कि आपके पास आपको सारे लाइक पॉइंट्स याद हैं तो आप पॉइंट वाइज लिखोगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो इसके लिमिटेशंस क्या है? पहला कि सैंपल बेस पे ही इसका कंस्ट्रक्शन होता है, यानी कि सब सैंपल बेस पे ही इसे कंस्ट्रक्ट किया जाता है। यहाँ पे कुछ डेटा ऐसे भी होते हैं जो प्रॉपर ना मिलने की वजह से तो बायस भी पाए जाते हैं। तीसरा है index number का मिसयूज़ भी होता है कहीं ना कहीं। फिर कुछ डिफेक्ट्स भी ऐसे हैं जो फार्मूला के अंदर पाए पाए जाते हैं, इसीलिए एक तरीके का क्या है, एक लिमिटेशन है। फिफ्थ आता है चेंजेस इन इकोनॉमी। देखो टाइम टू टाइम क्या होती है, इकोनॉमी में चेंजेस आते रहते हैं, like taste, preference, habit, expectation of a country, सब चेंज होते रहता है। तो यहाँ पर हम नहीं बोल सकते कि लाइक यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आए। क्वालिटेटिव चेंजेस भी आता आता रहता है फॉर बेटर क्वालिटी कमोडिटी। तो, तो यहाँ पर हम ऐसा बोल नहीं सकते बिल्कुल भी कि कोई चीज़ें नहीं है, बट तो क्वालिटी, क्वालिटेटिव चेंजेस की वजह से भी यहाँ पे प्रॉब्लम आती है। आर्बिट्री वेट, इसका मतलब होता है कि अगर आपने कोई भी डिफरेंट कमोडिटी का एक पर्टिकुलर वेट असाइन कर दिया है तो उससे ज़्यादा का मेजरमेंट नहीं यहाँ पे हो पाएगा, ये भी एक फैक्टर है। नेक्स्ट ज़्यादा लिमिटेड, लिमिटेड स्कोप है ये, तो ये सारे क्या है इसके लिमिटेशंस हैं, ठीक है, इसीलिए limitation is have in a index number. Question number next की अगर हम बात करें, index number can be constructed without base base year, ये भी डिसअग्री है क्योंकि आपको index number कैलकुलेट करना है तो आपके पास करंट ईयर भी होना चाहिए और प्रीवियस ईयर भी होना चाहिए। तो पहले सबसे पहले आप क्या लिखोगे, I disagree with the statement, उसके बाद आपको रीजंस देने हैं। सबसे पहला रीज़न क्या है, an index number is a device to measure change in the economic variable. उसके लिए आपके पास करंट और प्रीवियस दोनों होना चाहिए। So the year with which the change are measured is termed as a base year, and in other words uh, the year with respect to comparison it's a base year. मतलब बेस ईयर के बिना मतलब उसका कोई मीनिंग ही नहीं है ना। तो इसे ज़ीरो से भी डिनोट किया गया है। सो इफ, uh, मतलब बेस ईयर नहीं होगा तो करंट ईयर का डेटा मेजर करना बिल्कुल ही इम्पॉसिबल हो जाएगा, इसीलिए यहाँ पे बेस ईयर को इम्पोर्टेंस दी गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें तो ये हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें टोटल तीन क्वेश्चन है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, एक्सप्लेन द फीचर्स। टोटल कितने फीचर्स है स्टूडेंट्स? टोटल है हमारे पास सिक्स एट फीचर्स है। सबसे पहला फीचर, पहले हम ना जब इस आंसर को लिखते हैं, जब फोर मार्क्स के लिए क्वेश्चन में पूछा जाता है या एट मार्क्स के लिए, तो सबसे पहले हम अगर टेक्स्ट बुक में डेफिनेशन अवेलेबल है तो डेफिनेशन से डेफिनेटली स्टार्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्रॉस्टन एंड कॉर्डन ने कहा है index number are the device for measuring difference in the magnitude of group of related variable. ठीक है, तो ये एक ऐसा index number एक ऐसा डिवाइस है जो different different group of variable को क्या करता है, रिलेट करने के साथ साथ उसे मेजर भी करता है। तो ये इसकी क्या है, फीचर्स है। सबसे फीचर नंबर वन क्या है, स्टार्ट, ये एक स्टैटिस्टिकल टूल है। इसे दूसरा है, इसे परसेंटेज में डिफाइन किया जाता है। इसे तीसरा इस, इस इससे ही नेटवर्थ को चेंज किया जाता है या नेटवर्थ को कंपेयर किया जाता है दो डिफरेंट टाइम पीरियड पे। फोर्थ है यहाँ पे वेरिएबल इन्वॉल्व है, पहला यूनिवेरिएटेड है या फिर कंपोजिट वेरिएट है। और इसके लिए बेस ईयर भी चाहिए, करंट ईयर भी चाहिए। और बेस ईयर index number को जो है मतलब यहाँ पे अज्यूम किया जाता है कि हंड्रेड है, है ना, इसे ही करंट ईयर कैलकुलेट किया जाता है। और एट पॉइंट है हमारा मेजर, मेजर इकोनॉमिक एक्टिविटी, यानी कि इकोनॉमिक एक्टिविटी को बैरो, यहाँ लिखा है बैरोमीटर ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी को मेजर करने का काम करता है। नेक्स्ट आता है सिग्निफिकेंस ऑफ index number. इस सिग्निफिकेंस की जगह इंपॉर्टेंस भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो सबसे पहले आपको बताना है कि index number क्या है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है an index number is a statistical measure design to show change in the variable of group related variable with reference of time, geographical location, characteristics such as income, profession. ये सारी चीज़ों से इसका इकोनॉमिक एनालिसिस निकाला जाता है। तो यहाँ पे अगर सिग्निफिकेंस की बात करें तो सिग्निफिकेंस यानी कि index number का इम्पोर्टेंस क्या है, है ना। तो सबसे पहला तो इम्पोर्टेंस है इसका कि ये बेस्ट जो है इकोनॉमिक पॉलिसी या पॉलिसी फ्रेम करने के लिए यूज़ किया जाता है, चाहे वो एग्रीकल्चर पॉलिसी हो, चाहे वो इंडस्ट्रियल पॉलिसी हो, चाहे फिक्सेशन ऑफ वेज हो, डियरनेस अलाउंस हो, कोई भी चीज़ हो, तो यहाँ पर क्या होता है वो हेल्पफुल होता है यहाँ पे चेंज करने के लिए, नया नया पॉलिसी बनाने के लिए। नेक्स्ट आता है स्टडी ट्रेंड्स और टेंडेंसी को स्टडी करने के लिए भी हेल्प करता है, चाहे वो प्रोडक्शन हो, चाहे वो प्राइस हो, एक्सपोर्ट हो, इंपोर्ट हो, इस सारी चीज़ों को स्टडी करने के लिए हेल्प करता है। Forecasting about the future, forecasting का मतलब होता है प्रिडिक्शन एक तरीके से, कि मतलब फ्यूचर के बारे में प्रिडिक्ट करता है कि ऐसा हो सकता है, इस तरीके से हो सकता है, फ्यूचर में इस चीज़ की डिमांड हो सकती, इसकी नहीं हो सकती, शायद इसकी डिमांड कम हो जाए। तो ये काइंड ऑफ जैसे अभी लेबर का डिमांड धीरे धीरे डे बाय डे कम होते जा रहा है, ये मैन पावर या ह्यूमन रिसोर्सेज कम होते जा रहा है, क्यों? क्योंकि मशीनरी का इंपॉर्टेंस ज़्यादा बढ़ रहा है ना। तो यहाँ पे वो फॉरकास्टिंग भी करता है और इन्फ्लेशन को भी मेजर करने के लिए हेल्प करता है। इन्फ्लेशन कम हो उस, उसके लिए एंटी इन्फ्लेशनरी मेजर लेके आता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है useful to present financial data, यानी कि जो फाइनेंशियल डेटा है उसको भी प्रॉपरली प्रेजेंट करने के लिए हेल्प करता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, लास्ट वन, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, that is explain the steps Involve in the construction of index number, कौन कौन से स्टेप्स है। तो पहले आपको बताना है कुछ index number के बारे में लिखना है, उसके बाद आपको स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर लिखा है मैंने, index number are one of the most use statistical tool in economics and index number is a device to measure changes in a in an economic variable for over a period of time. तो अब यहाँ पे स्टेप्स की हम बात करते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या है हमारा कि index number कंस्ट्रक्शन करने के लिए सबसे पहला स्टेप है कि पर्पज़ होना चाहिए index number को। मतलब अगर हमें कोई भी आ, मतलब डेटा कैलकुलेट करना है तो उसका पर्पज़ जानना बहुत ज़रूरी है ना, तभी तो आपको एक फ्रूटफुल और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दूसरा, selection of base year also very important. अगर मतलब उस साल नेचुरल कैलेमिटी आई है तो उसको नहीं लिया जाएगा। मतलब कंपैरिजन किस बेसिस पे होगा ताकि अगर लास्ट ईयर में किसी भी तरीके की कैलेमिटी नहीं आई है तो उस बेसिस पे यहाँ पे कैलकुलेट किया जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट आता है सिलेक्शन ऑफ आइटम। तो कौन कौन से यहाँ पे आइटम्स है, चाहे वो कस्टम्स हो, टेस्ट हो, प्रेफरेंस हो, हैबिट हो, कोई भी चीज़ हो, उसको सिलेक्शन करना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सॉरी नेक्स्ट पॉइंट है selection of price quotation. Price quotation का मतलब क्या होता है, जहाँ पर आप ये देखते हो कि इसकी प्राइस कैसी होनी चाहिए या ये कितने में बिकेगा मार्केट में, तो ये प्राइस कोटेशन होता है। मतलब आपने एक पर्टिकुलरली कह सकते हैं एक प्राइस डिसाइड किया है कि मार्केट में इस प्राइस में क्या जाएगा, ये कमोडिटी, पर्टिकुलर कमोडिटी जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है choice in a suitable average. तो एक प्रॉपर अरिथमेटिक का यूज़ करके एक सूटेबल एवरेज भी फाइंड आउट करना होता है ताकि उसे कंपैरिजन किया जा सके। Assign proper weight, proper weight भी होना ज़रूरी है। मतलब कैसे भी कितना भी वेट यहाँ पे कंपैरिजन नहीं हो पाता है तो उसके लिए प्रॉपर वेट होना बहुत ज़रूरी है ताकि उसे पता चल, मतलब पता चल पाए कि कितना आ रहा है, कि मतलब डेटा की डेटा कितना आ रहा है, तभी तो कंपैरिजन किया जा सकेगा ना। नेक्स्ट आता है सिलेक्शन ऑफ अप्रोप्रिएट फार्मूला। अब फार्मूला भी करेक्ट और प्रॉपर डिवाइस के साथ होना चाहिए, तभी क्या होगा, डेटा की जो अवेलेबिलिटी है वो बेटर तरीके से आएगी। तो यहाँ पे हमने chapter no. 6 का पूरा एक्सरसाइज सॉल्व कर दिया है। हम मिलेंगे अगले चैप्टर के एक्सरसाइज के साथ, तो तब तक अपना ख्याल रखिए और channel को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.